में रुक करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर का जम्मू कश्मीर में भूकम के जटके मैसूस के गए हैं रिक्टर स्केल पर भूकम की तीवरता चार दशमलो साथ रही है पाकिस्तान में रहा भूकम का केंडर खेबर पक्तुनकुआ में भूकम का एपिसेंटर कहा जा रहा है बताया जा रहा है और किसी बड़े नुकसान के फिलहाल कोई खबर नहीं है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है भूकम की जटके महसूस हुए है जम्मू कश्मीर में और इसकी तीवरता जो बताई जा रही है रिक्टर स्केल पर भूकम की तीवरता 4.7 रही तो पाकिस्तान में भूकम का केंदर रहा है खेबर पक्तुनकवा में भुकम का अबिस सेंटर इसे बताय जा रहा है और फिलहाल किसी बड़े नुकसान की खबर नहीं है इस वक्त की ये बड़ी खबर भुकम के जटके महसूस किये गए जमुकश्मीर में जम्मु कश्मीर में ये जटके महसूस किये गए है और सबसे बड़ी बात ये है कि कोई भी नुकसान की अभी तक कोई खबर नहीं है लेकिन इसकी दीवरता 4.7 बताई जा रही है जाहिर तौर पर हर कोई देहशत में होगा लोगों में डर बना हुआ है पाकिस्तान में इसका एपिसेंटर बताया जा रहा है खेबर पक्तुनकूआ में इसका एपिसेंटर बताया जा रहा है जम्मु कश्मीर में ये जटके महसूस किये गए ज्यादना ज्वानकारिक ले हमारे सैयोगी खालिद हुसाइन हमारा सा जुट चुके हैं खालिद भूकम के जटके मैसूस के गए है जमू कश्मीर में? देखे बिल्कुल हलके बूकम के जटके जो है आठ बज कर 36 मिनट पर पूरे जमू कश्वीर में महसूस हुए और उसके बाद जो जानकारी हमें दी गई है उसके पताबिक इसकी त्रविता जो थी वो 4.7 रही है और इसका जो एपी सेंटर में आपको बता दू खायबर पाख किस तरह के इस वके बने हुए हैं क्या लोगों में कोई डरका माहूल देखा जा रहा है किस सरके सिती हैं? आज क्योंकि त्रविता भी इसकी बहुत कम थी 4.7 और एपिसेंटर भी जमुकश्मीर से काफी दूर था इसलिए हलके जटके जो है यहाँ पर महसूस हुए हैं और लोग जो दूसरी मंजिल में थे यह आफिस में आपर स्टोरीज में थे उनको ज़्यादा जटके महसूस हु और इसकी तीवरता 4.7 बताई जा रही है